तो हेलो एंड welcome everyone, आप सभी का स्वागत है haryana exam result guru पे। तो गाइज अगर आप लोग हैं HTET TGT वाले स्टूडेंट्स, तो जी हाँ गाइज, अगर आप लोग जा रहे हैं HTET tgt English का पेपर देने, तो आप लोगों को मैं बता रही हूँ कि आप लोगों को बिल्कुल भी पांच चीज़ें जो हैं उनसे बचना है, पांच गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी। तो पहली जो चीज़ है वो आप लोगों के सामने आती है कि आप लोगों को यहाँ पर समझने की कोशिश करनी है कि यहाँ पर आपने क्या करना है। यहाँ पर आप लोगों ने डिटेल, जी हाँ गाइस, डिटेल एकदम प्रैक्टिस कर लेंगे हम लोग, इसकी डिटेल प्रैक्टिस करेंगे और साथ में डिटेल सिलेबस के बारे में जानेंगे, ठीक है ना। डिटेल सिलेबस के बारे में आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए हमारे English की, ठीक है ना। टीजीटी English में आप लोगों को सिलेबस के बारे में पता होना चाहिए, क्या-क्या टॉपिक आ रहे हैं। अगर आपको नहीं पता तो सबसे बड़ी गलती आप यहीं पर कर रहे हो। दूसरी चीज़ होती है कि हाँ, मतलब ज़रूरी क्यों है डिटेल सिलेबस के बारे में जानना, ज़रूरी क्यों है? ज़रूरी इसलिए है कि आप यहाँ से बनाते हैं, एक स्ट्रेटजी बनाते हैं, एक प्लानिंग करते हैं, ठीक है ना। वो प्लानिंग के ज़रिए ही आप लोग जो है ना उसको एग्जीक्यूट करते हो। प्लानिंग जो है ना आप उसके बाद उसको एग्जीक्यूट करते हो, अपनी स्ट्रेटजी आप लोग जो है वहाँ पर बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। तो इसलिए गाइस डिटेल सिलेबस के बारे में जानना ज़रूरी है। और क्या चीज़ है मैम? तो बेटा आपको दूसरी चीज़ का ख्याल यहाँ पर ये रखना है कि आपको पता है कि आपके टीजीटी में एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे, हमको पता है मैम, ठीक है। English में आपके कौन आएंगे, तो पोइट तो आएंगे, ठीक है, बट आपको वो पोइट हो गए या आप लोगों के वो राइटर हो गए, आप लोगों के किसके अकॉर्डिंग आएंगे, दो चीज़ों को आप लोगों ने ध्यान में रखना है। ज़्यादा डीप नहीं पढ़ना आप लोगों ने हर एक चीज़ को। यहाँ पर आप लोगों को किस चीज़ के बारे में जानने की ज़रूरत है, तो आप लोगों को यहाँ पर मेन मेन करेक्टर्स, ठीक है गाइज, किसी भी स्टोरी में ले लो, पोइम में ले लो, ठीक है, करेक्टर्स के बारे में जान लो, राइटर्स ने मतलब क्या लिखा, मतलब कौन सा उनका वर्क है, ठीक है, राइटर्स ने कौन सी जो पोइम है वो लिखी हुई है उनके बारे में जान लो, उसमें से कौन कौन से मेन करेक्टर है उसके बारे में जान लो, थीम के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लो। इतना ही जो है आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जाएगा। करेक्टर्स के ऊपर जरूर आप लोगों ने क्या करना है, जोर देना है, एक राइटर्स के वर्क के ऊपर जो, जोर देना है, ठीक है ना। तो ये गलती मत कर देना कि वहां पर आप लोग डिटेल उसका जो है ना पूरा एनालाइज करने बैठ जाओ, हर एक जो चैप्टर है उसको डिटेल में पढ़ना शुरू कर दो, क्रिटिकल पर्सपेक्टिव अपना जो है वहां पर शो कर दो, तो ये गलती बिल्कुल नहीं करनी। अच्छा, तीसरी चीज़ क्या है मैम जो हमने बिल्कुल नहीं करनी, तो वो तीसरी चीज़ बच्चे आप लोगों की है कि जब भी आप लोग HTET English की तैयारी कर रहे हो तो वहां पर क्या बोलते हैं भाई, HTET English जो है टीजीटी की तैयारी कर रहे हो तो वहां पर आएगा गाइज आपका लिटरेचर। लिटरेचर तो मैम आएगा, बट साथ में आपकी जनरल नॉलेज भी वो वहाँ पर english की वो देखेंगे, english की भी देखेंगे और लिटरेचर की भी देखेंगे। तो मतलब क्या है, यहाँ पर आपको अवार्ड्स के बारे में भी पढ़ना है, ठीक है। जो भी लिटरेचर में, english लिटरेचर में जिनको जिनको जो जो अभी अभी रिसेंट अवार्ड्स मिले हैं, पुलिट्जर प्राइजेज हो गए, नोबेल प्राइजेज हो गए, तो इन चीज़ों के बारे में भी ख्याल रख लेना, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन इनमें से आते हैं। तो नजीम इजीकियल हो गया, आप लोगों को उनको क्या मिला था, या फिर आपके टी एस एलियट था उनको कौन से प्राइजेज मिले थे, या फिर आपके जैसे विलियम वर्ड्सवर्थ था उनको कब नोबेल प्राइज मिला, आर एन टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर की बात की जाए तो उनको कब कोई है नोबेल प्राइज मिला है। तो इन चीज़ों के बारे में आपको पढ़ना जरूरी है। अगर आपने ये नहीं पढ़ा तो गलती करोगे, तीन चार क्वेश्चन या दो क्वेश्चन तो मानकर चलिए कि अवार्ड्स के ऊपर आपको आने वाले हैं। इसके अलावा गाइज आप लोगों को जो चौथी गलती है वो बिल्कुल भी आपको कौन सी मिस्टेक है वो बिल्कुल भी आपको नहीं करनी कि अगर आप लोग रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को, टीजीटी का पेपर है, ठीक है, वहां पर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन छोड़ आते हो तो फिर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बिल्कुल अटेम्प्ट कर कर आना है, इजी होगा, ज़्यादा टफ नहीं होगा। तो रीडिंग की तरफ जो, जो है आप लोग वहां पर मार्क्स जो है भाई स्कोर कर सकते हो। हमारा जो होता है ना वो हमारा क्या होता है भाई, एक you know, हमारा एक गोल होता है पेपर को क्वालिफाई करने का, टॉप में जाना वो अलग है। तो HTET को क्वालिफाई कर लो, HTET TGT को क्वालिफाई कर लो, बाद में हम जो है आगे तैयारी करेंगे अपनी, है ना। तो भाई यहाँ पर आपको HTET को क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है। तो HTET TGT के लिए जो बच्चे हैं वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बिल्कुल अटेम्प्ट कर कर आइए। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि जो आप लोगों को नेक्स्ट चीज़ है वो बिल्कुल नहीं करनी। तो भाई अगर आपने पी वाई क्यूज नहीं किए हुए अभी तक तो बिल्कुल कर लीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाकर जल्दी से देख लीजिए। बहुत ज़्यादा कम टाइम है आपके पास, टाइम बिल्कुल नहीं है गाइस, तो जल्दी से तैयारी करनी स्टार्ट कर दीजिए। पी वाई क्यूज की प्रैक्टिस जो है लगातार करते रहिए। साथ में पांच कहा था, मैं एक और चीज़ बता देती हूँ आप लोगों को। इंडियन english राइटर्स जो होते हैं, इंडियन english पोइट्स जो हो गए, आप लोगों का रविंद्रनाथ टैगोर हो गया, मैम उसको तो छोड़ ही दो ना, वो तो अब बहुत ही ज़्यादा है कि कॉमन है कि पूछा ही जाएगा, ठीक है। एनसीईआरटी में और कौन आता है आपका, नजीम इजीकियल आते हैं, आते हैं कि नहीं आते हैं? हाँ जी मैम, तो उनके बारे में पढ़ना शुरू कीजिए। सरोजनी नायडू, उनके बारे में ये देखना है आपने उनके कौन कौन से वर्क हैं। देख, देखो गाइस ये चीज़ जरूरी है, वर्क्स देख लो, ठीक है, पोइम्स देख लो कौन कौन सी थी, और आप लोग वर्क देख लो, नॉवेल देख लो आप लोग, ठीक है, कौन कौन सा था, बट उनमें करेक्टर जान लो, ठीक है, मेन मेन करेक्टर वहां पर आए। और फेमस याद रखो हमेशा यहाँ पर HTET TGT है, आपका नेट का पेपर नहीं है, यूजीसी नेट नहीं है, ये HTET TGT English है। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि जब आप लोगों की ये चीज आ रही है तो वहां पर आपने क्या करना है, वहां पर वर्क्स पर जोड़ दो, ठीक है, फेमस वर्क पर जो वर्क भी पढ़ना है तो कौन से देखो भाई, फेमस वर्क देखो, वहां पर उनके करेक्टर्स के बारे में देखो, जो फेमस वर्क में करेक्टर्स आए थे, ठीक है, उनके बारे में पढ़ना। तो ये गलतियां मत करना, डिटेल पढ़ने ना बैठ जाना वहां पर। अच्छा एक और चीज है, अपनी फंडामेंटल ग्रामर को बिल्कुल भी आपने क्या करना है, डिनाई नहीं करना। मैंने कहा था पांच गलतियां मत करना, तो मैं सातवीं बता देती हूँ आपको, ठीक है, सेशन में। तो भाई देखो फंडामेंटल ग्रामर जो है वो भी अच्छी तरीके से अटेम्प्ट कर कर आना।
उसके बेस पर भी आप लोग क्वालिफाई कर सकते हो। तो इन सभी चीज़ों का ख्याल रखना है, गलतियां बिल्कुल नहीं करनी, क्या क्या चीज़ें अवॉइड करनी है वो मैंने आपको बता दिया, क्या करना है वो भी बताया इस सेशन में। सेशन अच्छा लगे जरूर इसको शेयर करना है, लाइक करना है। ऐसे ही अपना ख्याल रखिए, तैयारी करते रहिए और क्या क्या आपको कन्फ्यूजन है वो जरूर बताना है आप लोगों ने कमेंट करके। Thank you so much guys.